Hey guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में रिव्यू देने वाला हूँ A8 ultra Smartwatch का, जो कि मुझे आज ही रिसीव हुई है। और पर्सनली मेरे को इस वॉच का काफ़ी टाइम से वेट था, क्योंकि ये smart watch Apple Watch Ultra का मास्टर क्लोन रहने वाली है और इसके अंदर आपको कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, वो भी एक अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट के अंदर। यहाँ पे अगर बात करें इसके बॉक्स की, तो बॉक्स क्वालिटी से ही आपको आइडिया लग गया होगा कि कितनी प्रीमियम होने वाली है ये स्मार्ट वॉच। सबसे पहले अगर बात करें बॉक्स कंटेंट्स की, तो यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच के लिए सेक्शन और इसके स्ट्रैप्स के लिए अलग से सेक्शन प्रोवाइड किया हुआ है। तो सबसे पहले एक बार स्ट्रैप्स को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रैप्स के बॉक्स के ऊपर भी काफ़ी सारी डिटेल्स प्रोवाइड की हुई है। बाकी अपन एक बार स्ट्रैप्स को चेक कर लेते हैं। ओके, सो इस वॉच के साथ टोटल आपको टू स्ट्रैप्स देखने को मिल जाएंगे। एक होने वाले हैं नॉर्मल जो एप्पल वॉच के साथ आता है और एक होने वाला है अल्पाइन एडिशन वाले। तो ये वाले स्ट्रैप भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो टोटल टू स्ट्रैप्स देखने को मिल जाएंगे आपको इसके प्रोडक्ट के साथ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसी के साथ यहाँ पे एक बार वॉच को भी चेक कर लेते हैं। ओके, सो काफ़ी एक्साइटमेंट हो रही है मेरे को, क्योंकि ये वॉच का लिटरली मेरे को काफ़ी टाइम से वेट था और अब तक का बेस्ट क्लोन बताई जा रही है। ओके, सो यहाँ पे इस टाइप से वॉच देखने को मिल जाएगी। अच्छा खासा वेट है, एक बार और चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी एक यूज़र मैनुअल और इसके अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई है। उसी के साथ यहाँ पे यहाँ पे एस एट अल्ट्रा भी लिखा हुआ है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा वायरलेस चार्जिंग केबल इस स्मार्ट वॉच के लिए, और केबल की लेंथ भी अच्छी खासी है। और यहाँ पे आप नोटिस कर सकते होंगे कि कोई भी मैग्नेटिक पिन्स वगैरह नहीं है, इसका मतलब ट्रू वायरलेस चार्जिंग केबल होने वाली है। और बॉक्स कंटेंट्स की बात करें तो काफ़ी सारे अच्छे खासे जो कंटेंट्स देखने को मिलते थे वो सारे मिल ही रहे हैं इसके साथ। प्लस यहाँ पे पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है, किसी को गिफ्टिंग वगैरह पर्पस के लिए देनी हो तो तो बेस्ट है। बाकी यहाँ पे एक बार अपन वॉच को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बार इसका कवर हटा देता हूँ। ओके, सो काफ़ी अच्छी लग रही है। और अगर बात करें सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगी और बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट बेल्ट है। और ओवरऑल यहाँ पे लुकिंग वाइज काफ़ी सही दिख रही है ये स्मार्ट वॉच। और यहाँ पे टोटल थ्री फिजिकल बटन्स देखने को मिल जाएंगे, दो इस साइड में और एक इस साइड में, और इस साइड में स्पीकर है और यहाँ पे माइक्रोफोन भी है। तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। और अगर बात करें इसके बिल्ट और ओवरव्यू की, तो exact one is to one Apple Watch Ultra जैसी है। और यहाँ पे आप देख सकते हो क्राउन का प्लेसमेंट वगैरह सब कुछ same to same Apple Watch Ultra जैसा है। और इस साइड में भी एक बटन प्रोवाइड किया हुआ है, तीनों ही बटन्स वर्किंग होने वाले हैं, कुछ भी डमी नहीं रहेगा।
और यहाँ पे अगर आप चाहो तो स्टेप्स वगैरह भी लगा सकते हो। और यहाँ पे ये लॉकिंग वाले फीचर भी फेक नहीं प्रोवाइड है। यहाँ पे आपको अगर नोटिस कर सकते हो तो लॉकिंग का फीचर भी वर्किंग देखने को मिल जाएगा। तो स्टेप्स वगैरह लॉक हो जाएंगे इसके अंदर। तो एक बार चेक करते हैं स्टेप्स लगा के कि किस टाइप से लगेंगे ये। ओके, सो यहाँ पे स्टेप लगा के देखते हैं। ओके, सो यहाँ पे इस टाइप से फिक्स हो जाएगा। तो ये वाला स्टेप भी लगा लेता हूँ, ये इस साइड से लगेगा। ओके, तो यहाँ पे स्टेप लगाने में हल्की सी प्रॉब्लम आती है, बट एक बार ये फिक्स हो जाएंगे फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो स्टेप मैंने लगा दिए है और स्टेप्स के साथ क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है इस स्मार्ट वॉच की। बाकी एक बार इसको ऑन करके चेक करते हैं। वैसे तो यहाँ ऑन करके 8 लिखा आता है, पर इस वॉच के अंदर एप्पल लोगो भी आ जाता है ऑन और ऑफ करते वक्त। उसके लिए एक सीक्रेट कोड है जो कि मैं आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, तो अगर वो वीडियोस देखने हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। सबसे पहले अगर बात करें इसके डिस्प्ले की, तो इसके डिस्प्ले के अंदर वाइब्रेंट कलर्स प्रोवाइड किए हुए हैं और यहाँ पे अप और डाउन दोनों साइड में बिल्कुल हल्के हल्के से बेजल्स है। बाकी ओवरऑल ब्लैक कलर के वॉच फेस पे इतना कुछ ज़्यादा विजिबल नहीं होता और सिमेट्रिकल यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी सही है इसके डिस्प्ले की। और ब्लैक कलर में कोई वॉच फेस लगाओगे तो, तो बस मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि बिल्कुल एच टू एच नजर आता है ब्लैक कलर के वॉच फेस में। बाकी यहाँ पे क्राउन वर्किंग देखने को मिल जाता है, तो क्राउन को रोटेट करके वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो। वॉच के अंदर इनबिल्ट कुछ 10 से 15 वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। बाकी एप्लीकेशन से चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे एनिमेटेड वॉच फेसेस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसी के साथ यहाँ पे नीचे वाले बटन को अगर प्रेस करोगे तो वॉच को ऑन और ऑफ कर सकते हो। ऊपर वाले बटन, यहाँ पे क्राउन वाले बटन को प्रेस करके एप्लीकेशंस वगैरह ओपन हो जाएगी और इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे भी वॉच ऑन या ऑफ हो जाती है। तो टोटल तीनों ही बटन्स वर्किंग रहने वाले हैं। बाकी अगर डिस्प्ले की ब्राइटनेस की बात करें तो अच्छी खासी ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। डायरेक्ट अगर सनलाइट में यूज करोगे तो भी इसका डिस्प्ले विजिबल हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी यहाँ पे ये लेवल 5 ब्राइटनेस है और इससे अगर कम करेंगे तो यहाँ पे आई थिंक आपको ब्राइटनेस का आइडिया लग गया होगा कि अच्छी खासी ब्राइटनेस है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। बाकी अगर बात करें मेन्यू स्टाइल्स की तो यहाँ पे आपको बहुत सारी मेन्यू स्टाइल्स भी प्रोवाइड की गई है। यहाँ पे अगर बात करें मेन्यू स्टाइल्स की तो वैसे आपको सभी मेन्यू स्टाइल के अंदर क्राउन को रोटेट करके एप्लीकेशन एक्सेस करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
तो फंक्शनल क्राउन होना अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है और इस वॉच के अंदर काफ़ी सारी मेन्यू स्टाइल्स भी प्रोवाइड की गई है। तो यहाँ पे आप इस टाइप से क्राउन को रोटेट करके मेन्यू स्टाइल्स को चेंज कर सकते हो और हनीकॉम मोड वाली मेन्यू स्टाइल काफ़ी हद तक काफ़ी लोगों को पसंद आती है। तो ये वाली मेन्यू स्टाइल के अंदर भी आप क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट कर सकते हो और इस टाइप से एप्लीकेशंस को एक्सेस कर सकते हो। बाकी अगर बात करें स्मूथनेस की तो वो भी एक बार चेक कर लेता है। तो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते होंगे कि अच्छा खासा स्मूथ डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर। काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले है और ऐसी कोई मेजर इशू नहीं आएगी। उसके बाद अगर बात करें यूआई की तो नीचे की तरफ स्वाइप करके वाईफाई जैसा कुछ दिख रहा है, बट एक्चुअल में आप कंफ्यूज मत हो जाना क्योंकि ये वाईफाई नहीं है, एक्चुअल में ये ब्लूटूथ है। तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अगर नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो और भी कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे और यहाँ से आप मेन्यू स्टाइल्स भी चेंज कर सकते हो। टोटल इसके अंदर यहाँ पे नाइन मेन्यू स्टाइल्स देखने को मिल जाती है। तो मैं मेन्यू स्टाइल नाइन पे क्लिक कर दिया है। तो मेन्यू स्टाइल नाइन यहाँ पे अपन एक बार चेक भी कर लेता है। वैसे वो लगी नहीं थी तो एक बार वापस लगा के देखता है, क्योंकि लिस्ट स्टाइल के अंदर एप्लीकेशन वगैरह एक्सेस करना बहुत इजी हो जाता है। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिस्ट स्टाइल आ चुकी है। उसके बाद अगर बात करें राइट की तो राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको रीसेट एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे नोटिफिकेशन वगैरह चेक कर सकते हो और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो ये दो कंपोनेंट्स को आप एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद अगर इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो एप्लीकेशन ओपन होंगे और बाकी तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस और फीचर्स चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो सबसे पहला फीचर है इसके अंदर स्टेप्स का, और इस स्मार्ट वॉच के अंदर वर्किंग आपको पेडोमीटर देखने को मिल जाएगा जो कि एक्यूरेटली स्टेप्स वगैरह काउंट करके बता देगा। उसके बाद है यहाँ पे हार्ट रेट, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं एयर के अंदर रीडिंग लेती है या नहीं लेती है ये स्मार्ट वॉच। वैसे एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि ये वाली जो वॉचेस होती है फैशन पर्पस के लिए ही होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एयर के अंदर रीडिंग शो हो जाती है और जो भी फिटनेस रिलेटेड फीचर्स है जैसे कि heart rate sensor, S P O two sensor और ये सभी जो इसके अंदर प्रोवाइड किए हुए हैं सभी फेक होने वाले हैं और इनके ऊपर आप उतना रिलाई नहीं कर सकते। तो ये चीज़ आपको पहले ही क्लियर कर दूं कि हार्ट रेट सेंसर इस वॉच के अंदर वर्किंग नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे मैसेज का ऑप्शन जिसके अंदर फ़ोन के नोटिफिकेशंस वगैरह चेक कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे फ़ोन बुक का ऑप्शन और यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट्स वगैरह आप सिंक करके एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे डायलर, तो यहाँ पे किसी को एक बार कॉल वगैरह प्लेस करके देखते हैं।
तो यहाँ पे आप इस टाइप से आराम से डायल कर सकते हो नंबर और किसी को भी कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। और इस वॉच का जो स्पीकर की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है, लाउड है, क्रिस्प है, क्लियर है, तो आप आराम से कॉलिंग वगैरह कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद यहाँ पे ड्यूअल मोड, तो इसको एक्सेस कर सकते हो। फिर है यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन, और क्योंकि इस वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर प्रोवाइड किए हुए हैं तो आप डायरेक्टली म्यूजिक वगैरह भी सुन सकते हो इस वॉच के अंदर और एंजॉय कर सकते हो। उसके बाद है फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन, रिमोट कैप्चर है, रनिंग है, स्किपिंग है, और आपको बता चुका हूँ कि फिटनेस फीचर इस वॉच के वर्किंग है। जैसे कि यहाँ पे पेडोमीटर पर्टिकुलर पेडोमीटर जो होता है वो पर्टिकुलरली अच्छे से वर्क करता है, एक्चुअली आपके स्टेप्स वगैरह काउंट करके बता देगा। उसके बाद है यहाँ पे फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप का ऑप्शन, तो रेस्पेक्टिवली इनके जो नोटिफिकेशन है इनके एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपको जैसे कि व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन देखने हैं तो इसके ऊपर क्लिक करके देख सकते हो। उसके बाद है लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन, फिर है यहाँ पे वेदर, तो वेदर आप सिंक करके चेक कर सकते हो। उसके बाद इसके एप्लीकेशन का बारकोड, तो इसको स्कैन करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे रीसेट, पावर ऑफ और मेन्यू स्टाइल, तो मेन्यू स्टाइल यहाँ से आप इस टाइप से एक्सेस कर सकते हो। तो ये सभी फीचर्स है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। ओवरऑल काफ़ी अच्छी डील रहने वाली है क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे आपको एक बारकोड भी देखने को मिल जाएगा एप्लीकेशन का, तो एप्लीकेशन वगैरह डाउनलोड करके भी आराम से एक्सेस कर सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी वॉच रहने वाली है और अच्छी ये इसलिए भी है क्योंकि ये काफ़ी कम बस प्राइस सेगमेंट में आपको देखने को मिल जाएगी। इस वॉच की प्राइस रहने वाली है just two thousand rupees Urban India store India की वेबसाइट पे। तो अर्बन स्टोर इंडिया जो है एक हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड स्टोर है, वहां से आप आराम से ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। बाइंग लिंक मैंने प्रोवाइड कर रखी है डिस्क्रिप्शन में। टू थाउजेंड इसकी प्राइस है और फाइव परसेंट आपको एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा अर्बन स्टोर इंडिया की वेबसाइट पे। तो ये आपको अंडर टू थाउजेंड देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर एप्पल लोगो भी लग जाता है, जो कि मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में ज़रूर से बताऊंगा। तो काफ़ी अच्छी डील रहने वाली है ये। अर्बन स्टोर इंडिया की वेबसाइट से आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। बाइक लिंक प्रोवाइड की हुई है डिस्क्रिप्शन में। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।